दोस्तों, आज की जो वीडियो है वो उन सभी स्टूडेंट्स के लिए है जो मध्य प्रदेश पुलिस कांस्टेबल की तैयारी कर रहे हैं और इस एग्ज़ाम को पहले ही अटेम्प्ट में बिना किसी कोचिंग के निकालना चाहते हैं। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको कुछ बेस्ट बुक बताने वाला हूं जिसको पढ़कर आप इस एग्ज़ाम को बिना किसी कोचिंग के आसानी से निकाल सकते हैं। तो देखते रहिए पूरा वीडियो बिना स्किप किए।
दोस्तों, मार्केट में बहुत सी बुक्स उपलब्ध हैं, पर उनमें से कौन से लेखक की बुक सबसे बेस्ट है और कौन सी फेल्ड बुक है जो विद्यार्थियों को धोखा दे रही है। कम जानकारी के कारण स्टूडेंट्स बेस्ट बुक को नहीं पढ़ पाते हैं और ऑफिशियल सिलेबस के अनुसार तैयारी न कर पाने के कारण उनका सिलेक्शन नहीं हो पाता है। तो दोस्तों, आज जो बुक्स मैं आपको बताने वाला हूँ वो सभी टीचर्स और इस एग्ज़ाम को क्वालिफाई कर चुके सभी स्टूडेंट्स पढ़ने का सुझाव देते हैं। ये सभी बुक्स आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगी, जिससे कि दोनों टाइप के स्टूडेंट्स को कोई भी प्रॉब्लम ना हो बुक को पढ़ने में और साथ ही एग्ज़ाम को क्रैक करने में। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा लीजिए ताकि हमारे द्वारा अपलोड की गई लेटेस्ट वीडियो का अपडेट आप सभी को मिलता रहे।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Onlineboard में। दोस्तों, अगर सबसे पहले हम बात करें जनरल नॉलेज वाले सेक्शन के बारे में और इसमें भी अगर बात करें मध्य प्रदेश के जनरल नॉलेज के बारे में, तो यहाँ पर ल्यूसेंट की बुक सबसे बेस्ट रहने वाली है। इस बुक में आपको मध्य प्रदेश के सामान्य ज्ञान, मध्य प्रदेश के विकास और मध्य प्रदेश के इतिहास के बारे में बहुत ही सरल एवं सटीक तरीके से दे रखा है। दोस्तों, अब अगर हम बात करें स्टैटिक जीके के बारे में, तो स्टैटिक जीके के लिए ल्यूसेंट एक कैप्सूल की तरह काम करेगी, आपका इससे बाहर कुछ भी नहीं आने वाला है। ये बुक आपकी एक वेल नोन बुक है। इस बुक में आपको बहुत ही सरल तरीके से डिटेल में थ्योरी दे रखी है। ये बुक आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों ही लैंग्वेज में इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। इस बुक के साथ साथ आपको एक बुक और लेनी है ऑब्जेक्टिव की, इससे आपको थ्योरी पढ़नी है और ऑब्जेक्टिव वाली बुक से साथ के साथ ऑब्जेक्टिव लगाने हैं। तो दोस्तों, यहाँ पर आपको जनरल नॉलेज के सेक्शन के लिए तीन बुक लेनी है, एक ल्यूसेंट की सामान्य ज्ञान, दूसरी उसी की ऑब्जेक्टिव और तीसरी आपको ल्यूसेंट की एमपी की जनरल नॉलेज की बुक लेनी है। दोस्तों, अब अगर हम बात करें जनरल साइंस यानी कि सामान्य विज्ञान वाले सेक्शन के बारे में, तो यहाँ पर ल्यूसेंट की बुक सबसे बेस्ट रहने वाली है। इस बुक के साथ साथ अगर आप और अच्छे लेवल की तैयारी करना चाहते हैं तो आप Kiran पब्लिकेशन की रेलवे की ये वाली बुक ले सकते हैं। इन दोनों बुक्स का लिंक मैं अपने डिस्क्रिप्शन में आपको दे दूंगा, आप चाहे तो सिर्फ वहाँ से ले सकते हैं।
दोस्तों, अब अगर बात करें मैथ्स की, तो मैथ्स के लिए आपकी quantitative aptitude by R S Aggarwal sir की बुक सबसे बेस्ट रहेगी। ये बुक दो सेक्शन में डिवाइडेड है। पहला अर्थमेटिक एबिलिटी, जिसमें आपका नंबर सिस्टम, HCF, LCM, S I C I, calendar, clocks, permutation combination, height and distance, time and distance, alligation, mixture. And second section है आपका डाटा इंटरप्रिटेशन का, tabulation, bar graph and pie chart का। दोस्तों आर एस अग्रवाल वाली बुक के साथ साथ आपको एक बुक और लेनी है एडवांस मैथ्स के लिए, Kiran पब्लिकेशन की। इस बुक में आपको 10,500 प्लस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस मिल जाएंगे, previous year questions with detailed solution. ये बुक आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों ही लैंग्वेज में इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, आप चाहे तो उसे वहां से ले सकते हैं।
दोस्तों अब बात कर लेते हैं रीजनिंग की। तो रीजनिंग के लिए आपको दो बुक लेनी है। सबसे पहली बुक जो आपको लेनी है वो verbal and non verbal reasoning by R S Aggarwal sir की बुक लेनी है। इसको करने के बाद आपको Kiran पब्लिकेशन की बुक लेनी है। इन दोनों बुक को करने के बाद आपका रीजनिंग का सेक्शन पूरे अच्छे से कवर हो जाएगा। ये वाली बुक भी आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों ही लैंग्वेज में मार्केट में मिल जाएगी, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप चाहे तो उसे वहां से ले सकते हैं।
दोस्तों अब अगर मैं बात करूं सबसे इंपॉर्टेंट बुक के बारे में, जिससे आपकी एक्यूरेसी भी बढ़ेगी ताकि आप कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर सको और आपको एग्जाम के पैटर्न की भी समझ आएगी, तो उसके लिए आप अग्रवाल की एग्जाम कार्ड की बुक ले सकते हैं। इस बुक में आपको 35 सॉल्व पेपर मिल जाएंगे। ये बुक आपकी जीएस, रीजनिंग, मैथ्स, साइंस चारों सेक्शन के लिए सबसे बेस्ट बुक है। इस बुक को आप बिल्कुल भी लेना मत भूलिएगा।
दोस्तों आज जो बुक्स मैंने आपको बताई है उन सभी का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर आपके पास पहले से ये सभी बुक्स हैं तो अच्छी बात है, आप प्रिपरेशन में लग जाइए। अगर कहीं से आपको सस्ते दामों में मिल रही है तो आप वहाँ से ले सकते हैं, नहीं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, अच्छा खासा डिस्काउंट चल रहा है, आप चाहे तो उन्हें वहाँ से ले सकते हैं। दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी है तो इस एग्ज़ाम की तैयारी करने वाले अपने सभी दोस्तों के साथ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, लाइक कीजिए एंड हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट मिलती रहे। Thank you.